हेलोग दूस्तों पिछले वीडियो में शिखाया था आपको कि हाउ मेनी स्क्वार तीए गीचित में कितने स्क्वार है और उसमें सिखाया था आपको रो इस इक्वल टू कालम यह हमने आपको सिखाया था कि जब रो एंड कालम दोनों आपसमें बराबर हो तो उसका काउंट करते हैं सारे चीज़ों को वर्ग कर देते हैं काउंट कर लेते हैं लेकिन जब आब हम सिखा रहे हैं आपको रो एंड कालम इसकोल टू नहों तो फिर कैसे काउंट करें आई दोस्तों देखते हैं देखिए यहां पर वर्ण है और यह च्छे बन रहे हैं यहां पर जो रो है और जो कालम है यह इसकोल टू नाट इसकोल है आपस में बरावर नहीं है इधर छे है इधर साथ है जो बरावर नहीं हो तो उनको कैसे काउंट किया जाए वहां आपको देखा रहे हैं जब बरावर नहीं हो पहले जब बरावर ह तो इसको इधर भी चे ने इधर भी चे तो इनके चे तक के वर्ग करके जोड लेते हैं वर्ग करके जोड लेते हैं लेकिन जब बरावर नहीं हो इधर 6 हो इधर 7 हो तो फिर केसे इसको count किया जाए तो वही ट्रीक दोस्तों हम देखने जा रहे है जो इसका बड़ा अंग रो का जो बड़ा अंग इस कालम का बड़ा अंग छे है इस छे का रो के बड़ा अंग से मल्टिप्लाइ कर दिने जाए तो साच छिन कितना हो दोस्तों 42 फिर इसके अंक से मल्टिप्लाइ करेंगे च्छे पंजों 30 होगे पांच का चार से होगा पांचों कितना हो दोस्तों 20 होगा चार का तीन से होगा चारती है कितना हो दोस्तों 12 होगा तीन का दो से होगा तीन दोनी कितना हो दोस्तों 6 होगा दो का एक से होगा दो एक कम दो होगा यह वाद यानि कि इधर बड़ा है इधर कम है तो एक कम करते जाओ लास्ट तक एक एक कम करते जा और उसका काउंट कर लो अब इसको जोड़ लो दो और दो चार ने छे दस ने दो बारा कर दो है सिरा एक चार ने पांच ने तीन आठ ने दो दस ने 11112 कि युटी आगे आई होगा आम नेक्स्ट में सिखने वाले दोस्तों रेक्टेंगल कितने आये थे डिवक्तने क्तने आयात कितने आये थे आप दीगे अखरतिम कितने आयत होंगे को हम सीखने वारे तो दोस्तों अगला वीडियो देखनानेस ऊप्र